अब हम इस टॉपिक का अगला कंसेप्ट पढ़ेंगे जिसमें हम स्लोप को फाइंड करना सीखेंगे। सबसे पहले हम स्लोप निकालना सीखेंगे जब हमें कोऑर्डिनेट्स गिवन हो। तो उसके लिए मान लेते हैं P और Q दो पॉइंट है जिनके कोऑर्डिनेट x1, y1 और x2, y2 हैं। तो इसको हम xy plane पे समझ लेते हैं। मान लीजिए एक लाइन है L जो कि positive direction of x axis के साथ थीटा एंगल बनाती है और वह लाइन दो पॉइंट से पास होती है। फर्स्ट है P जिसके कोऑर्डिनेट है x1, y1 and second point है Q जिसके कोऑर्डिनेट है x2, y2। तो स्लोप निकालने के लिए सबसे पहले हम पॉइंट Q से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं x axis पे, जो कि x axis को R point पे इंटरसेक्ट करता है। ठीक उसी प्रकार पॉइंट P से भी हम एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं लाइन QR पे, जो कि लाइन QR को M पे इंटरसेक्ट करता है। अब हम यहाँ पे देख सकते हैं जो लाइन PM है वो लाइन OR के पैरेलल है, जहाँ पे O origin है। तो कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल प्रॉपर्टी से यह एंगल भी थीटा हो जाएगा। अब अगर ट्रायंगल PQM में देखें तो tan theta perpendicular over base के इक्वल होता है, जो कि यहाँ पर हो जाएगा QM by PM के इक्वल। और अब अगर हम QM को देखें तो वह इक्वल होगा QR minus MR के, जिसको हम कुछ इस प्रकार लिख सकते हैं। अब हम फिगर से देख सकते हैं कि QR है y2 के इक्वल और MR है y1 के इक्वल। तो हमें QM की वैल्यू मिल जाएगी y2 minus y1। तो अब हम एक और परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं पॉइंट P से, जो कि लाइन OR को S point पे इंटरसेक्ट करता है, और हम लेंथ PM को निकालेंगे जो कि इक्वल होगा लेंथ SR के, जिसको हम लिख सकते हैं OR minus OS, जो कुछ इस प्रकार होगा। और हम फिगर से यह भी देख सकते हैं कि लेंथ OR जो है वो x2 के इक्वल है और लेंथ OS x1 के इक्वल है। तो PM की लेंथ हो जाएगी x2 minus x1। तो अब हमारे पास QM और PM दोनों की ही वैल्यू x1 y1 और x2 y2 की फॉर्म में आ गई है। तो जब हम इसको इस इक्वेशन में पुट करेंगे तो हमें मिलेगा tan theta is equal to y2 minus y1 upon x2 minus x1।
और हम जानते हैं किसी भी लाइन का स्लोप tan theta के इक्वल होता है। तो यहाँ पे स्लोप हो जाएगा m is equal to y two minus y one upon x two minus x one. अब हम यहाँ पे देख सकते हैं कि जो एंगल यहाँ पे थीटा हमने लिया था वो एक एक्यूट एंगल था, लेकिन अगर यही एंगल ऑब्ट्यूज हो तो क्या वो स्लोप सेम रहेगा? तो चलिए उस केस को भी डिस्कस कर लेते हैं जब थीटा जो है हमारे पास वो ऑब्ट्यूज होगा। इसको भी हम एक्स वाई प्लेन पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे एक लाइन है L जो कि पॉइंट P और Q से पास होती है, जिसके coordinate x one comma y one and x two comma y two respectively हैं। अब जैसे हमने एक्यूट एंगल वाले केस के लिए किया था, ठीक उसी प्रकार यहाँ भी एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं पॉइंट Q से, जो कि x axis को R point पे इंटरसेक्ट करता है। एंड सिमिलरली हम पॉइंट P से भी एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं जो कि लाइन QR को M पे इंटरसेक्ट करता है। तो इस केस के लिए theta positive direction of x axis से कुछ इस प्रकार हो जाएगा। अब linear combination of angle property से यह एंगल 180 डिग्री माइनस थीटा हो जाएगा और कॉरस्पॉन्डिंग एंगल से एंगल MPQ भी 180 डिग्री माइनस थीटा हो जाएगा। अब हम पॉइंट M से भी एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं जो कि y axis को S point पे इंटरसेक्ट करता है। अब अगर हम ट्रायंगल QMP की बात करें तो इसमें एंगल MPQ 180 degree minus theta के बराबर है, जिससे थीटा की वैल्यू हमें 180 डिग्री माइनस एंगल MPQ के इक्वल मिलती है। अब अगर हम लाइन L के स्लोप की बात करें तो वह इक्वल होता है m is equal to tan theta के, जिसमें थीटा इक्वल है 180 डिग्री माइनस MPQ के। तो यह हो जाएगा tan of 180 degree minus angle MPQ। और हम जानते हैं कि tan 180 degree minus theta minus tan theta के बराबर होता है, तो यह हो जाएगा minus tan of angle MPQ। और हम यह भी जानते हैं कि tan theta perpendicular over base के इक्वल होता है, जो कि इक्वल हो जाएगा minus M Q by M P के। अब हम एम क्यू को देखें तो वह इक्वल होगा Q R minus M R के, और अगर एम पी को देखें तो वह इक्वल होगा P S minus M S के, जिसको हम कुछ इस प्रकार लिख सकते हैं।
अब इनकी वैल्यू पुट करने पे हमें स्लोप मिलेगा minus of y two minus y one upon x one minus x two, जिसको रीराइट करने पे मिलेगा y two minus y one upon x two minus x one. तो इस केस के लिए भी आपने देखा कि हमें स्लोप मिल गया है y two minus y one upon x two minus x one. तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि एंगल एक्यूट है या फिर ऑब्ट्यूस। अगर हमें कोई भी दो पॉइंट के कोऑर्डिनेट गिवन है जिससे लाइन पास होती है तो उसके लिए स्लोप हो जाएगा y two minus y one upon x two minus x one. चलिए इस कंसेप्ट को एक एग्जाम्पल से समझते हैं। इस एग्जाम्पल में हमें एक लाइन का स्लोप निकालना है जो कि पास होती है दो पॉइंट से, जिसके कोऑर्डिनेट्स हैं three comma one and minus two comma four. तो चलिए इसका सॉल्यूशन डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि यदि कोई लाइन दो पॉइंट से पास होती है x one comma y one and x two comma y two, तो उसके लिए स्लोप हो जाता है y two minus y one upon x two minus x one. अब अगर हम यहाँ पर कंपेयर करें तो हमें एक्स वन मिल जाएगा थ्री, वाई वन मिल जाएगा वन एंड एक्स टू मिल जाएगा माइनस टू एंड वाई टू मिल जाएगा फोर, जिसको अगर हम स्लोप के फॉर्मूले में पुट करें तो हमें मिल जाएगा m is equal to four minus one upon minus two minus three, जिसको फर्दर सॉल्व करने पे हमें मिल जाएगा थ्री अपॉन माइनस फाइव। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि जो स्लोप है वह होगा माइनस थ्री बाई फाइव।